आज बड़ा इंपार्टन टापिक है कनेडा में जो स्टूडेंट मास्टर डिगरी में जा रहे हैं उनके लिए फाइदे ही फाइदे हैं उनकी पत्नी साथ जा सकती है बच्चों की फ्री एजूकेशन है लेकिन इस पर कुछ क्लैरिटी चाहिए बहुत सारे स्टूडेंट्स जिन्होंने बिना पी एल के ऑगेटरी एलो एब्रीबर जसमी जी पहले तो बहुत खुशखकबरी है कि बड़ी संख्या में इंडिया के स्टूडेंट जिन्होंने ग्रेजुएशन की है उनका ट्रेंड है कनेडा में एड़मिशन का मास्टरा है बड़ी तेज हो रही है और स्टूडेंट्स का उनका स पाउस साथ जा रहा है, बच्चे भी साथ जा सकते हैं, लेकिन clarity इस पर क्या है? जिसके पास maximum visas आये पिछले 3 साल में, जो सोच सकते हैं कि अगर उनका October intake close हो चुका है, तो इस ताइम Masters का trend पीक पे है, तो अगर आप अभी University Canada West जाना चाहते हैं, तो January intake में apply करना पड़ेगा, So Student University Canada West में अभी आपको मिल रहा है application fee waiver and scholarship up to $4,000, but अभी clarity की बहुत जादा जुरुत है, जो बच्चे foundation या ESL language courses में जाएंगे, Masters से पहले, उनको चाहिए होगा P.A.L. ये एक latest update है, पहले government को लगा था, या colleges को लगा था, कि जो बच्चे Masters करने आ रहे हैं, with foundation भी उनको P.A. P.A.L. की जुरुत नहीं पड़ेगी, तो मैं सब को बताना चाहता हूं कि जो बच्चे foundation या ESL करने आएंगे Masters program से पहले, क्योंकि काफी बच्चे direct entry to Masters eligible नहीं है, तो जो direct entry to Masters eligible नहीं हैं, तो वो foundation course करते हैं, जैसे कुछ बच्चे B.Tech हैं और वो MBA करना चाहते हैं, बट उन उन्हें management सीखने के लिए 3 मीने का foundation लगेगा, तो 3 मीने के foundation के लिए उन्हें चाहिए होगी P.A.L. letter, इसी में ये देखने को आया है, हमारी applications भी और consultant की applications भी इस scenario में withdraw हो रही हैं, क्योंकि requirement of P.A.L. है अभी Masters में, अगर आप direct Masters में admission ले रहे हैं, मतलब कि आपको कोई foundation और English language नहीं लगी है, तो आपको P.A.L. की requirement नहीं है, STEM Masters in Computer Science open है, Algoma University में, STEM Masters MBA open है, for काफी सारी universities में, Masters in Management University Niagara Falls open है, Masters in Data Analytics University of Niagara Falls open है, इसके इलावा भी काफी सारी Masters की options देखी जा सकती हैं, अगर आप Canada में अपने spouse और बच्चों को लेके जाना चाहते हैं, आपको ये चीज़ पता हो चाहिए कि जब आपका spouse जाता है, वो full time काम कर सकता है, और जो आपके बच्चे हैं, वो Canada में free of cost public schools में पढ़ सकते हैं, और पूरे medical benefits आपको मिलते हैं, इसका मतलब है कि जो PR के benefits हैं, जिस दिन आप Canada पहुंचते हैं, आपको work permit मिलता है, आपके spouse को work permit मिलता है, और जो study permit आ लागू हो जाते हैं, so students, अगर master's में आप apply करना चाहते हैं, तो आपको एक expert consultant की जुरत है, क्योंकि काफी लोगों को इस process का नहीं पता है, और landmark immigration की कोई processing piece नहीं है, तो आप हमारे through apply कर सकते हैं, master's in computer science, अभी September intake में हम दावा करते हैं, आपको मिलने का जो की बहुत ही short availability का courses है, master's in computer science, January intake में भी आपको public university में नहीं मिलेगा, but landmark immigration आपको master's in computer science दिलाने का दावा करता है, पिल्कुल ठीक है sir, sir, master's के कौन-कौन से अच्छे program है, जो अभी September के लिए available है, वो ही मैंने बोला, बहुत shortage है, MBA, master's in computer science, master's in management and master's in data analytics, ये courses ही अभी available है, सिरफ September intake के लिए, इ अगर हम public universities की बात करते हैं, तो they are not issuing offer letters for master's programs, क्योंकि उनके पास overwhelming response आ चुक है, उनके पास applications बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, और public universities offer letter देने में 6-8 महिने का time ले रही है, तो मेरे को लगता है कि अगर आपको private university में भी master's मिल रही है, which is also a very very good option, क्योंकि PAL की जुरुत न option अगर आपको अभी September intake में admission मिल रही है, जी, चलिए, thank you so much, इंडिया के किसी भी हिस्से से आप 90413-90412 इस number पर call कर सकते हैं, live call हर रोज 4.30 बजे है, उसमें आप call कर सकते हैं, जिसमें EDC111 बना सकते हैं, आप email भी कर सकते हैं, info at landmark communication.com, thank you so much, thank you so much. ुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरु झाल झाल